एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। देखो, इस एक्सरसाइज के लिए मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट बनाया है जिसमें आपको बहुत कुछ समझाया है कि, अ, फैक्टर्स क्या होते हैं, मल्टीपल्स क्या होते हैं, ठीक है। उसमें मैंने डीपली आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है इस एक्सरसाइज का इंट्रोडक्शन पार्ट, तो वीडियो आप ज़रूर देख लो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रीवियस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, या फिर एक्सरसाइज 3.1 का भी लिंक मिलेगा, उसमें जाके जो पहला वीडियो होगा सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के नाम से, वो वीडियो आप ज़रूर देखना, ठीक है। तो आप देखो क्वेश्चन में क्या बोला है। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है write all the factors of the following numbers. यहां जो नंबर्स आपको दिए हुए हैं, इन नंबर्स का आपको फैक्टर लिखना है। फैक्टर कैसे लिखेंगे, देखो सबसे पहला वाला क्वेश्चन क्या है, सबसे पहला नंबर है 24। 24 किस किस के टेबल में आता है वो आपको लिखना है, बस नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, 1 से स्टार्ट करेंगे। देखो एक चीज याद रखना, कभी भी आप फैक्टर फाइंड आउट करोगे तो हर नंबर के दो फैक्टर कंपलसरी है कि होते ही हैं। जैसे कि 24 है, 24 के दो फैक्टर जरूर होंगे, एक तो 1 होगा और एक होता है नंबर इटसेल्फ, यानी कि ये खुद 24 खुद होगा। ये दो फैक्टर्स तो इसके होंगे ही, ठीक है। फैक्टर का मतलब क्या होता है कि ये किस किस के टेबल में आता है वो आपको लिखना है, ठीक है। तो 1 के टेबल में 24 आता ही है और 24 के टेबल में भी 24 आता ही है। अब इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देखो यहां पर 24 का 1 के टेबल में 24 आ जाएगा 24 टाइम्स में, ठीक है। इसको इज इक्वल टू नहीं लिखता मैं, आप समझ जाना। 2 के टेबल में 24 आएगा 12 टाइम्स में, 2 इंटू ट्वेल्व ट्वेंटी फोर होता है। 3 के टेबल में आता है क्या, 3 एट ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, 3 के टेबल में भी आता है 24। 4 के टेबल में देखो 4 सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर आता ही है। 5 के टेबल में नहीं आता, 6 के टेबल में नहीं आता, 6 के टेबल में आ जाएगा, 6 फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। तो देखो यहां से रिपीट होना चालू हो जाएगा, 6 इंटू फोर तो रिपीट हो गया, 4 इंटू सिक्स आ चुका है, तो फिर से 6 इंटू फोर लिखने की जरूरत नहीं है, नंबर रिपीट नहीं करना है, तो अपन यहां पर रुक जाएंगे। अब देखो इसके जो फैक्टर्स हैं, कौन कौन से फैक्टर हो गए, ये जितने नंबर्स यहां पर लिखे हुए ये सारे के सारे इसके फैक्टर्स हैं। व-, आप इसको इंक्री-, अ, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लो, असेंडिंग ऑर्डर में 1 2 3 4, फिर 6 8 12 24, इतने सारे इसके फैक्टर्स हो गए। 1 2 3 4 6 8 12 24, ये सारे इसके फैक्टर्स हैं। अगर आप इसके आगे जाओगे तो ये सारे नंबर्स रिपीट होते जाएंगे। देखो 4 के बाद 5 के टेबल में 24 तो नहीं आता, 6 के टेबल में आता है तो 6 4 ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, तो 6 और 4 तो आप ऑलरेडी लिख चुके हो।
उसके बाद सेवन के टेबल में ट्वेंटी फोर नहीं आता है, एट के टेबल में आता है, तो यहाँ पर आएगा eight into three, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, लेकिन एट और थ्री भी आप ऑलरेडी लिख चुके हो, नंबर्स रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। जहां से रिपीटिशन स्टार्ट होगा वहां पर आपको रुक जाना है, ठीक। सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका। बी में क्या दिया हुआ है, बी में नंबर दिया है आपको फिफ्टीन। अब फिफ्टीन के फैक्टर्स फाइंड आउट करते हैं। फैक्टर्स ऑफ फिफ्टीन कौन कौन से होंगे? फिफ्टीन किसके किसके टेबल में आता है? दो तो मैं आपको बता चुका हूं, एक वन आएगा और एक नंबर इटसेल्फ। वन के टेबल में फिफ्टीन आता है, फिफ्टीन टाइम्स में वन इंटू फिफ्टीन फिफ्टीन होता है। टू के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता है, थ्री के टेबल में आता है, थ्री इंटू फाइव करेंगे तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है। फोर के टेबल में फिफ्टीन नहीं आता है, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है। अब आपको रुक जाना है, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है तो यहाँ से रिपीट हो जा रहा है, थ्री इंटू फाइव तो ऑलरेडी आ चुका है, तो उसके बाद फाइव इंटू थ्री आ गया, ठीक है, थ्री और फाइव फिर से आ गया, तो आपको यहाँ पर रुक जाना है, आपको यहाँ पर रुक जाना है। अब इसके फैक्टर्स कौन कौन से हो गए? वन थ्री फाइव और फिफ्टीन, वन थ्री फाइव और फिफ्टीन, ठीक है। तो समझ में आ गया कैसे फैक्टर्स फाइंड आउट करते हैं। मैं इसको रब कर लेता हूं, आगे और भी नंबर्स हैं उनका भी फैक्टर्स फाइंड आउट करते हैं। तो देखो ए और बी हो गया, अब अपन सी का फाइंड आउट करते हैं। सी में दिया है twenty one, factors of twenty one, कौन कौन से फैक्टर्स होंगे? फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी वन। तो देखो इस वन से स्टार्ट करते हैं, वन के टेबल में तो ट्वेंटी वन आएगा ही आएगा, टू के टेबल में ट्वेंटी वन नहीं आता, थ्री के टेबल में ट्वेंटी वन आता है, थ्री इंटू सेवन करने पर थ्री सेवन का ट्वेंटी वन होता है, फोर के टेबल में ट्वेंटी वन नहीं आता, फाइव के टेबल में ट्वेंटी वन नहीं आता, सिक्स के टेबल में ट्वेंटी वन नहीं आता, सेवन के टेबल में ट्वेंटी वन आता है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब देखो यहाँ पर से रिपीट हो रहा है, थ्री सेवन ऑलरेडी आ चुका है, फिर से सेवन और थ्री आ गया, तो यहाँ पर आपको रुक जाना है, ठीक है। अब ये ये ही चार उसके फैक्टर होंगे। कौन कौन से नंबर्स हैं फैक्टर्स? देखो यहाँ पर है one three seven twenty one. आपको इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लेना है सारे नंबर्स को, पहले वन आएगा, फिर थ्री, फिर सेवन, फिर ट्वेंटी वन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका डी प्रॉब्लम देखते हैं। डी में है ट्वेंटी सेवन, ठीक है, फैक्टर्स ऑफ ट्वेंटी सेवन कौन कौन से होंगे ट्वेंटी सेवन के फैक्टर्स? किस किस के टेबल में आता है? देखो वन के टेबल में तो आएगा ही, one into twenty seven twenty seven होता है। टू के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आता है, थ्री के टेबल में आता है, कितने बार में? थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है। फोर के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आता, फाइव के टेबल में नहीं आता, सिक्स के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आता, सेवन के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आता, एट के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आएगा, नाइन के टेबल में आएगा। तो अब देखो नाइन के टेबल में नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है, फिर से यहाँ से रिपीट हो रहा है, तो इसको छोड़ देना है आपको, यहाँ से इसके आगे नहीं बढ़ना है। अब यहाँ तक का ही आपका आंसर आ जाएगा। कौन कौन से फैक्टर हैं? वन थ्री नाइन और twenty seven, one three nine twenty seven. तो फैक्टर के बारे में एक चीज आपको पता चल गया, कि फैक्टर्स कैसे निकालते हैं। ये नंबर जिसके जिसके टेबल में आता है वो इसके फैक्टर्स हो गए, ठीक है। एक नेक्स्ट देखते हैं इसका ई प्रॉब्लम। ई में दिया हुआ है आपको ट्वेल्व, ट्वेल्व का फैक्टर्स फाइंड आउट करना है। वन के टेबल में तो कंपलसरी ट्वेल्व आएगा ही आएगा, वन इंटू ट्वेल्व। टू के टेबल में टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व होता है। थ्री के टेबल में भी आएगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है। फोर के टेबल में ट्वेल्व आएगा, देखो आप फोर के टेबल में अगर ट्वेल्व आएगा तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, तो यहाँ रिपीट हो रहा है फिर से थ्री और फोर, तो यहाँ पर आके आपको रुक जाना है। अब इसके फैक्टर्स कौन कौन से हो गए, इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लो, one two three four six twelve, one two three four six और ट्वेल्व, ठीक है। नेक्स्ट ई हो गया प्रॉब्लम। एफ देखते हैं। एफ में आपको दिया हुआ है ट्वेंटी, ट्वेंटी के फैक्टर्स लिखना है, किसके किसके टेबल में आता है देखो, वन के टेबल में ट्वेंटी आएगा ही आएगा, वन ट्वेंटी ज़ा ट्वेंटी। टू के टेबल में भी ट्वेंटी आता है, टू टेन ज़ा ट्वेंटी। थ्री के टेबल में ट्वेंटी नहीं आएगा, फोर के टेबल में आएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। फाइव के टेबल में ट्वेंटी आता तो ज़रूर है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, लेकिन अब इसके आगे हमको नहीं बढ़ना है। क्यों? क्योंकि ये रिपीट हो रहा है, फोर और फाइव फिर से रिपीट हो रहा है, तो इसको नहीं लिखना है, इसके आगे नहीं बढ़ना है, यहीं तक हमारा आंसर मिल गया अपन को। किसके किसके टेबल में आया, one two four five ten और ट्वेंटी, वन टू फोर फाइव और ट्वेंटी, ये ट्वेंटी के फैक्टर्स हैं। आगे बढ़ते हैं, एफ के बाद जी में आपको दिया हुआ है एटीन, एटीन के फैक्टर्स कौन कौन से होंगे, वन के टेबल में तो एटीन आएगा ही आएगा, टू के टेबल में टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री के टेबल में भी आएगा थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, फोर के टेबल में एटीन नहीं आता है, फाइव के टेबल में एटीन नहीं आएगा, सिक्स के टेबल में एटीन आता है, सिक्स इंटू थ्री, लेकिन यहाँ पर नंबर रिपीट होना शुरू हो जाएगा, थ्री और सिक्स रिपीट हो रहा है तो यहाँ से आप रुक जाओगे, यहीं तक आपको करना है। अब काउंट कर लो कौन कौन से, मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर लो, one two three six nine eighteen, one two three six nine और एटीन, ये इसके फैक्टर्स हो गए, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं जी के बाद एच, एच में आपको दिया है ट्वेंटी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री का फैक्टर आपको लिखना है, ठीक है। वन के टेबल में तो ट्वेंटी थ्री आएगा ही, ट्वेंटी थ्री एक प्राइम नंबर है, अगर आपको पता हो कि प्राइम नंबर क्या होता है तो ट्वेंटी थ्री एक प्राइम नंबर है, ठीक है। ऐसे नंबर्स जो सिर्फ अपने आप से डिवाइड होते हो और किसी के टेबल में नहीं आते हैं उसको प्राइम नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री सिर्फ वन के टेबल में आएगा और ट्वेंटी थ्री के टेबल में आएगा। आप टू से कर लो, थ्री के फोर फाइव सिक्स आप चेक कर लो, किसी के टेबल में नहीं आएगा, सिर्फ वन और ट्वेंटी थ्री के टेबल में आएगा। तो इसके दो फैक्टर्स हो गए, एक तो वन और दूसरा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। नेक्स्ट एच के बाद आई को देखो, आई में आपको दिया हुआ है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का फैक्टर फाइंड आउट करना है। वन के टेबल में तो आएगा ही आएगा, टू के टेबल में भी आता है, टू इंटू अगर आप एटीन करो तो थर्टी सिक्स होता है। थ्री के टेबल में देखो, थ्री इंटू ट्वेल्व करो तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, थ्री के टेबल में भी आएगा थर्टी सिक्स। फोर के टेबल में भी आता है, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स होता है। फाइव के टेबल में थर्टी सिक्स नहीं आएगा, सिक्स के टेबल में आता है, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स। अब यहाँ देखो सिक्स सिक्स आ गया तो अब रिपीट होना चालू हो जाएगा, ठीक है। सिक्स के बाद सेवन के टेबल में नहीं आएगा, एट के टेबल में थर्टी सिक्स नहीं आता है, नाइन के टेबल में थर्टी सिक्स आता है, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स होता है, लेकिन रिपीट होगा, नाइन और फोर ऑलरेडी आ चुका है तो इसको इसके आगे नहीं बढ़ना है, यहीं तक रहेगा। अब इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में आप अरेंज कर लो, वन टू थ्री फोर सिक्स, फिर उसके बाद सिक्स को दो बार नहीं लिखना है, सिक्स को आपको एक ही बार लिखना है, one two three four six, फिर nine twelve eighteen thirty six, number repeat नहीं होना चाहिए, वन टू थ्री फोर सिक्स, फिर उसके बाद नाइन ट्वेल्व एटीन और थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। इस तरीके से आप फैक्टर्स फाइंड आउट कर सकते हो। फैक्टर्स <coughs> आपको क्लियर हो गया होगा फैक्टर्स क्या होता है। जिस जिसके टेबल में ये नंबर आता है वो सारे नंबर्स जो है, मतलब जिनके टेबल्स में आ रहा है वो इसके फैक्टर्स हो गए, ठीक है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 3.1 का फर्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट वीडियो में अपन इसका अगला क्वेश्चन देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।